त्रेक्टिकल करना जब जिस दिन लगे कि व हमाने थीक नहीं चालना आज लगे जिस पाइसद सर्ट चाहिए और आ नहीं रहा आज कुमें पांच हजर एक यृषण हजार के जरुवत है और कहीं से आवके नहीं, भगवान कहीं न कहीं से आज़ाए तो कुंदकेश्वन महाद्यू का नाम लेकर एक पुष्प उसका उंकर पर रगदो जिस जगहा से तुम कमाते हो जिस जगहा पर जिस गादी पर जिस पुर्सी पर तुम बेटने इसके सम्मुक में उस कुष्प का मुख बाहर होना चाहिए उसकी डंडी उसका जो डंडी का अब हाग है वो हमारी जो पुष्प रखोगे और टंडी का मुख केदर रखोगे अपनी और उसी तरह जो अपने तापने और की सिद्धा के अपन को इस तारे कर रहा है है तो हमको तो एक कुष्प का मुख बाहर की और अद्पन्टरर मतला है आखे तो सम्मू करते किसे हमें कुछ प्राप्त हो पर दुनिया के लोग उल्टा फूल चड़ाते हैं भगवान को तुम हमेंसा देखना है संकर जी के मंदिर में जाएंगे तो जो शिविलिंग होगा न शंकर बगवान का जितने पूजन करने वालों को देखोगे न यह शंक कितने पुष्प भगवान को रेना चाहिए बोलो रहे भई भगवान को रिजहाने के लिए कितने फूल भगवान को देना चाहिए बोलो तो कितने पुष्प भगवान को समर्पित करना चाहिए महाराज भगवान को कितने पुष्प देना चाहिए रिजहने के लिए भगवानों को अभी यहां से आवाज आई थी चार पुष्प भगवानों को समर्पित करना चाहिए कितने पुष्प चार बच्पन, जवानी, अदेडी और बुढ़ावा चार अवस्था समारने के लिए भगवान को चार पुष्प दिया जाते है पुष्प देते समय जिस दिन तुम भगवान को पुष्प दे रहा हो उस दिन हमें कुछ भी नहीं कहना हमारी तरफ से ये पुष्प भगवान से कहे पुष्प भगवान से क्या कहता है कि भगवान मुझे में जैसी सुगंद है, वैसी इसके जीवन में सुगंद देना, पुष्प कहता है भगवान, जैसी मुझे में ताजगी है, इसके जीवन में वैसी ताजगी देना, पुष्प कहता है भगवान, जैसे मेरी पत्तियों में रस है, इसकी जीवन में खुशिय है तो हमने पूछ लिया वह यह हमारे यहां तो ब्याव में जब भावर होती है उसके पहले जैमाला कराते हैं माला पिना देते हैं तो यह फूल मूल का चकर तो हमको समझ महीं नहीं आए तो हमने पूछ यह फूल काई को दिया है तो का गुरो जी समर्पन के लिए दिया है हम समर्पन के देवों मना नहीं है पर हमारे यह ऐसा विलान नहीं है फूल वगरा देने का आप भले दुनिया के दिखावे के चक्तर में कुछ भी करो वह अलग बाते पर हमारे शास्त्रों में ऐसा कोई प्रमाण नहीं कि पुष्प आप किसी संसारिक मनुष्य को दे पुष्प अगर दिल से कुछ देना है तो भगवान को दो भगवान को समर्पन को हाँ, कोई गुरू है, सत्गुरू है, हम तो उनके लिए भी कहेंगे, अगर कोई गुरू जन आया, तो उसको पुष्प देने की जगह, पत्तियां निकालकर उसके चरणों में विच्छा दीजी अमारा, गुरू के चरणार, जैसे शबरी अमबा, आती की हैं की शबरी अमब भगवान प्राप्त हुए, और जिब शबरी अमबा के दरवाजे पर जैसे भगवान के लिए कुष्प भी खेर देती है, आप भी गुरू जन के लिए, परमातमा के सुख के लिए, आप ये नहीं की भगवान को बहुत कुछ दो, भगवान को अगर चार कुष्प भी दे तो भी चलेगा, तो यहां तो शिव महा पुराण में तो ये भी नहीं एखा कि पंखडी भी दो, शिव महा पुराण को करती अपना दिल दो भगवान, क्या दो, अपना मन, अपना भगवान को दे दो, भगवान को संपना नहीं, धन नहीं, दोलत नहीं, सत्ता नहीं, तु अच्छा देना देखो रदय भी देना तो अच्छा देना है और भगवान को वो दो जो भगवान के पास में नहीं है हम भगवान को वो देते हैं जो भगवान के पास में लिया जड़ाओ फूल ले जा भगवान को गेंदा का फूल चड़ादो माला चड़ादो ये क्या लगता है न हम तुम्हारे लिए उलिक ले लह रहाएं हैं तुम्हारे पास में अगर लाल कलर कि साड़ी है और नापरक्षा हो जो आखे पाल आकी दिर्ट फोटोड़ को टृटोड़ किन रखोगी और मनुंपड़े किसी ने लाल साडी दे या तुमने पास में पेले ची तुमने बाव को दे तुमने बहुपरे घुपर अची थी तो वेटी को देधि थोड़ी ऑगको देद अठी अगा दू भागवद पर चड़ाए पर पांट पर चाहिए होता है कोई नहीं पूछा ता ग्योरुजी ने दुनिया के लोगा आती में खोटाा सिह कंटागा मंदिर में लोग खोटा सिफारा हैं नोट खोटा सिह फटा हुआ नोट जिसको सब निकाल दें जो कहीं ना चले वो महादेव के चरणों में चले एक बार शंकर के पास पहुचा खोटे सिख्ये को भी चपटी भबूत में हैं खजाना कुवेर का बता वो समसान की भबूत कहीं चले अरे बोलो तो कहीं नहीं चले अगर कोई मुर्दा जलाने जाए तो घर आके नहाए तो पत्नी करें बाहर वाल्टी रखिए जना लो जा और अगर एसी घुज जाए घर में फिर देखो तुम्हें तो अकली देंगें मुर्दा जला के आए हो पूरी अकल महीं पे छोड़ी आए है समसान बाहर जाओ ना हो कपड़े भी महीं छोड़ दो मह इस गाड़ी पर आए हो गाड़ी पर पंडल वाई चपल भी की ली करो मुवाई है अब और एक पादन गोली धीरे से मारत दूम पानी चीट दूमिए है अब मात दूम है अब विचार करना समसान की रात कहीं नहीं चले पर एक ही को चले किसको मारे वो उसके पास एसी चले कि वोई भसमी करोडों की हो जाती है दक्षिन मुखी शंक होता है गनेश शंक होता है लचमी शंक होता है नारायन शंक होता है मारत कुवेर शंक होता है उत्तरवरती शंक होता है भूमी शंक होता है और राक्षस शंक होता है एक शंक हमारे घर में एसा राक्षस शंक कहीं हम गए बजार में और हम खरीद कर लिया है तो राक्षस चुशंक होता है जब तक वो घर की अंदर रहता है तब तक घर में आशान्ती बनी रहे चाहे सास हो ननन्द हो देवरानी हो जिठानी हो भाई भाई हो उठुम कभीला हो और कई लोग करते मारत पतनी का सुभावती वरे कोई करता मा का सुभावती वरे कोई करता जिठानी का सुभावती वरे कोई करता पती का सुभावती अर्था याद करना मतब तुमारे घर में कोई शंक यसा रखा हुआ है तो उसका राक्षस वरती शंक रखा हुआ है जिसके कानवस वो राक कमल गट्टा कमल गट्टा जानते हो किराने के दुकान पर बिलता काले काल रहा हो वो कमल गट्टा उसमें पटक दिया जाता है शुक्रवार के दिन शुक्रवार शनीवार और रविवार तीन दिन तक उसमें पानी भरा रहें दे जो की हकला रहा हो तोतरा बोल रहा हो या बि बाइनी भी क्लियर होगी हकलाना बंध होगा और उसकी आवाज बाबा की क्रपा से कुंद केश्वर की कुना है कुंद केश्वर इस्तुमरन का जो नाम जात है वह सुक परदान करता हम तो कई वेपारियों से करते हैं कि अगर तुम्हें यहाज अग रहा है कि आज दिन बर से पर जाएगा और यह तुम चाहो तो कल्सी करके देख लेए इसलिए प्रेक्टिकल जरूर करना जाना जाए एक महाराजी प्रवचन में कह रहा है थे सराव नहीं पीना चाहिए सराव पीने वाला व्यक्ती मदिरा पीने वाला व्यक्ती गटर में पड़ा होता है नाली में प्रवचन कर रहा हूं मेरा भाई भी प्रवचन कर रहा है मैं मुख से समझा रहा हूं मेरा भाई प्रेक्टिकल करके दिखा रहा है तुम जैसे समझ ना चाहो इसे समझ जाए से लिए प्रेक्टिकल जरूर करना कि अगर लगे कि आज वेपान था वेपान ठीक चले तो भी श्री शिवार नमस्तु हम्हम्हम्